हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी लोगों का। चलिए शुरू करते हैं कल के एनालिसिस और जानते हैं कि कल का बाजार किस साइड ट्रेड कर सकता है, किस लेवल पे हमें करने हैं सेल या बाई, कौन से होंगे इंपॉर्टेंट लेवल, शेयर करेंगे आपके साथ, साथ में देंगे आपको स्टॉक्स भी कल के लिए। तो बने रहिएगा लास्ट तक। इस सेशन में मैं आपको एक डाउट क्लियर करूंगा जो कि काफ़ी हमारे एक जेन्युइन फॉलोअर हैं जिन्होंने क्वेश्चन किया था यहाँ पे, उनके क्वेश्चन को हम यहाँ पे रिप्लाई करेंगे और आपके लिए भी ये बेनिफिशियल हो सकता है, because आपको पता है कि डेली हम जो डेटा देते हैं उसमें कई लोगों के डाउट्स हो सकते हैं। सो फॉर लर्निंग पर्पज, और इसको मैं लास्ट में जो है कवर करूंगा, तो सेशन को लास्ट तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों एक अपडेट देता हूं। लास्ट की जो कैश कॉल थी पोजिशनल, उसका टारगेट जो है ऑलमोस्ट फोर परसेंट के करीब है, सेवन नाइन्टी थ्री समथिंग आज का हाई था। तो कल से टारगेट दोस्तों बुकिंग शुरू कीजिए, क्योंकि लास्ट फाइव दिनों में बहुत स्लोली स्लोली मूव कर रहा है। वैसे तो ये फटेगा, लेकिन हो सकता है कि टाइम ले। तो बाकी जिन लोगों ने भी शॉर्ट टर्म के लिए लिया था वो टारगेट बुक कर सकते हैं। सो इस बार कम टारगेट से जो है संतोष कर सकते हैं, या चाहें तो आप होल्ड भी कर सकते हैं, कोई रिस्क नहीं है, बट बहुत स्लोली चल रहा है। सो इसको एक बार जो है बुक कर लीजिए। सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करेंगे banknifty की। तो banknifty का दोस्तों कल के लिए जो रेजिस्टेंस है वो है forty five thousand eight hundred twenty five, support है forty four nine eighty five. तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि एग्जैक्टली हम लोगों ने जिस लेवल की चर्चा की थी ऑलमोस्ट उसी के करीब जो है मार्केट गया, उसी के अकॉर्डिंग घुमा। सिर्फ सौ पॉइंट से हमारा जो सेकेंड टारगेट था जो फोर्टी सिक्स थाउजेंड का था वो जो है रह गया। आपको याद होगा कल मैंने एक लेवल दिया था और वो लेवल था कि अगर फोर्टी फाइव सिक्स ट्वेंटी ब्रेक करता है तो आपके टारगेट फोर्टी फाइव एट हंड्रेड से लेके और फोर्टी सिक्स तक के हो सकते हैं। सो फोर्टी फाइव नाइन हंड्रेड प्लस के जो है आज हाई लग चुके हैं यहाँ पे। यहाँ पे हमारा फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड के ऊपर जो है बाइंग था और मैंने एक जो है ये होप दिया था कि अगर गैप डाउन होता है तो हमें मज़ा आएगा बाई करने में, लेकिन वो गैप डाउन किया नहीं, गैप अप ही किया। काफ़ी अच्छी गैप अप थी। गैप अप के बाद एक शार्प जो है रिट्रेसमेंट लिया और उसके बाद यूँ दे दिया। उसके बाद मैंने आपको एक कॉल ऑप्शन दिया था यहाँ पे जो कि फोर्टी फाइव एट हंड्रेड का था। उसके बाद मार्केट ने करेक्शन दिया। अगेन मैंने एक लेवल दिया था कि अगर हम forty five two hundred eighty seventy five को होल्ड करते हैं तो वन थर्टी के करीब में चेक कीजिए, आपको एक मूव मिल सकती है। वहाँ पे फिर उसने एक सौ से डेढ़ सौ पॉइंट की मूव दी, उसको भी मैंने अपडेट दिया कि जिसने भी लिया था वो बुक कर सकता है उस मूव को। और उसके बाद मार्केट सडन जो है फॉल देने लगा। तो ये मार्केट का करेक्शन था या फॉल था ये वक्त बताएगा। कल के लिए हमें लेवल के साथ काम करना होगा। लेवल बहुत डिसेंट है, लेवल को अगर आप फोकस करेंगे तो आपके साथ धोखा नहीं होगा। मैं हमेशा कहता हूँ कि लेवल को हमेशा इंक्लूड कीजिए डेटा के साथ और रिजल्ट देखिए, आपको रिजल्ट शानदार मिलेंगे। सबसे पहले कल के लिए फोकस करना है, चूँकि आप लोअर लेवल पे हैं तो अगर फोर्टी फाइव टू सिक्सटी फाइव का लेवल अगर कल होल्ड हो रहा है जो मैंने आज आफ्टरनून के लिए दिया था, तो एक पहले बाउंस के लिए हम लोग बाई अटेम्प्ट ले सकते हैं। ध्यान से देखिएगा, अगर ये लेवल जो मैंने रेड लाइन प्लॉट की है ये होल्ड होगा तभी हम बाई करेंगे। और इसके बाद आपके जो टारगेट बनेंगे वो फोर्टी फाइव फोर हंड्रेड सेवेंटी फाइव से लेके सिक्स ट्वेंटी तक के बनेंगे। अगर सिक्स ट्वेंटी ब्रेक होगा तो अनदर जो है फोर्टी फाइव एट हंड्रेड या एट हंड्रेड सिक्सटी फाइव की मूव मिल सकती है।
अगर कोई गैप अप होता है या इमीडिएट खुलने के बाद तेज मूव आती है तो 45,800 एरिया जो होगा वो फर्स्ट टाइम में सेलिंग का एरिया होगा। ध्यान से सुनिएगा, जब फर्स्ट अटेम्प्ट ले रहा होगा तभी वो गिरावट देगा। अगर कहीं वो दोबारा अटेम्प्ट लेने लगा तो उसकी श्योरिटी कम रहेगी, फर्स्ट वाले की जो श्योरिटी है वो ज़्यादा रहेगी। तो ऐसा ना हो कि आप देखने लगे और मौके मिस कर जाए। सो वहाँ पे आपको सेल बटन दबा देने हैं। अब यहाँ से मार्केट जब तक 46,000 को प्रॉपरली होल्ड नहीं करेगा, हम लोग यहाँ पे बाई को अवॉइड करेंगे। आपको पता है कि फाइनेंस साइड से banknifty हुआ, finance nifty हुआ, इन सब में मैं पिछले चार दिनों से कंटिन्यू जो है अवॉइड मोड में था। लास्ट के दो दिनों से हम लोग बुलिश हुए थे, फिर से हम लोग इसी मोड में हैं कि हम इसको बाई ना बाबा ना करेंगे, सेल यस मैन यस करेंगे। तो हम इसमें सेल के मौके खोजेंगे। निफ्टी में स्टिल अभी हम बुलिश ही रहेंगे, बाई इन डिप ही खोजेंगे। अभी निफ्टी में हम लोग सेल नहीं खोजेंगे। banknifty ने एक जो है वीक क्लोजिंग जो है दी है, बट एक दिन के नेगेटिव कैंडल पे डिसाइड नहीं हो जाता है कि मार्केट यहाँ से गिर जाएगा। लेकिन एक लेवल दे रहा हूँ आने वाले टाइम के लिए, वो लिख लीजिए अपने पास, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर 45 का लेवल कहीं गलती से यहाँ के मार्केट तोड़ दिया, ये जो येलो लाइन है जिसको आपने ब्रेकआउट किया था, तो ये यहाँ पे जो ब्रेकआउट होगा वो फेल हो जाएगा, क्योंकि ब्रेकआउट का अभी तक जो है रूल कंप्लीट हुआ नहीं है। सो ये फेलियर अब ब्रेकआउट में जाएगा और उस कंडीशन में फिर मार्केट में जो है आपको सेलिंग दिखाई देगी। और अगर ऐसा होता है तो सेलिंग जो आएगी वो शार्प आएगी, ठीक है। तो कई लोगों के अंदर जो है जिज्ञासा जाएगी कि मैं कल ही जो है पुट खरीद लूँ या मैं कल ही जो है कॉल खरीद लूँ, तो इतना जल्दी जो है डिसीजन नहीं होता है। लेवल को दोस्तों फॉलो कीजिए, लेवल को फॉलो करेंगे तो आपको आराम से टारगेट मिलेंगे। जगह छोटी है तो छोटे छोटे टारगेट जो है बुक करते चलिएगा, अगर जगह बड़ी है तो आप उसको ट्रेल भी कर सकते हैं। आइए अब हम लोग चलते हैं दोस्तों निफ्टी के ऊपर। निफ्टी का दोस्तों रेजिस्टेंस है 90,775 से लेके 820 तक, सपोर्ट है 90,485, क्योंकि 19,820 जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल था यहाँ पे, जिसको मार्केट को जो है कैसे भी करके फॉलो करना है। ये रूल यहाँ पे ये बता रहा था कि अगर ये ब्रेक होगा तो सीधे आपके टारगेट 90,979 के थे और फिर वहाँ से सेलिंग के थे, जो कि सेकंड टारगेट है। अगर यहाँ पे मार्केट एक दो दिन टाइम देखे और आने वाले टाइम में 90,685 ब्रेक करता है तो यहाँ से हम एक अच्छा जो है सेल अटेम्प्ट लेंगे, जिसके टारगेट 90,532 के होंगे आने वाले टाइम में। अभी निफ्टी में कल के लिए क्या प्लानिंग करनी है, तो इसके लिए हम लोग चलते हैं थोड़ा स्मॉल टाइम फ्रेम में। देखिए निफ्टी ने कुछ बहुत ज़्यादा कुछ आज नहीं किया। निफ्टी एक गैप अप ली, गैप अप के बाद एक रिट्रेसमेंट लिया, रिट्रेसमेंट के बाद एक राइज ली, राइज लेने के बाद उसने अपने ओपनिंग हाई को जो है यहाँ पे ब्रेक नहीं किया। आप देख सकते हो आपके सामने है कि इसने ओपनिंग हाई को जो है ब्रेक नहीं किया। टच करना और ब्रेक करने में बहुत फ़र्क होता है। टच करके वापस आ जाना उसको ब्रेक करना नहीं बोलते हैं। उसको 90,800 जो है 20 पे उसको एक बार ट्रेड लेना था, 810 पे रुकावट दिखानी थी।
उसने दिखाई नहीं, गैप को फिल जरूर कर लिया। तो ये जो एरिया जो कंसल्टेशन वाला आज इसने जो दिया है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखेंगे तो छोटे टाइम फ्रेम पे ये डब्ल्यू भी बनाया हुआ है। तो अगर इसको गिरना है तो let be break first 90,700, जैसे ही ब्रेक होगा हम यहाँ से ज़रूर एक सेल अटेम्प्ट लेंगे। अगर ये ऊपर जाके 90,820 नहीं ब्रेक करता है तो हम यहाँ से भी एक सेल अटेम्प्ट लेंगे, बिकॉज दो बार हो चुका है, तीसरी बार अगर जाके फेल होगा that means की गिरावट होना तय है और ये गिर सकता है। सो कल के लिए जो निफ्टी का सबसे इंपॉर्टेंट लेवल जो है रोल प्ले करेगा वो होगा 90,820 का। अगर 90,000 अगर 19,820 अगर ब्रेक होता है तो डेफिनेटली एक short covering and strong buying बनेगी। अगर ये लेवल ब्रेक नहीं होता है तो फिर से सेलिंग आएगी। सो एक ही लेवल है, कोई भी जो है डाउट नहीं है इसमें, कोई भी डाउट मत कीजिएगा कि इसमें कितने लेवल है, सिर्फ एक ही लेवल है 90,820 का, जिसके ऊपर हमें निकलते ही बाई करना है। और सिर्फ नीचे का एक लेवल है 90,700। अगर ये मार्केट इस कंसल्टेशन को तोड़ देता है और तोड़ के होल्ड कर लेता है, हम यहाँ पे जो है गिरावट दिखा सकते हैं। सो हम यहाँ पे जो है सेल कर सकते हैं। डेटा आएगा शाम को तो कंफर्मेशन आ जाएगी। अभी तक जो है डेटा रिकॉर्ड नहीं हो पाया, डेटा मैंने चेक किया था, अभी आपके सामने भी रिकॉर्ड करूँगा, लेकिन अभी तक डेटा अवेलेबल नहीं है। जैसे ही डेटा आएगा मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अब हम लोग दोस्तों बात करते हैं फाइनेंस निफ्टी की, जिसने यू टर्न जो है लिया है राइस पे जाके। इंपॉर्टेंट लेवल है आने वाले टाइम के लिए, जो कि है 20,140 का। कल के लिए जो सपोर्ट है वो है 20,085 का और जो रेजिस्टेंस है वह है 20,435 का। अब देखिए फाइनेंस निफ्टी में किस हिसाब से काम करना है। तो अगर दोस्तों कल फाइनेंस निफ्टी ये वाला एरिया जो इसने काफ़ी जो है यहाँ पे आज टाइम दिया है, काफ़ी एक्सपायरी में जो है इसने टाइम यहाँ पे व्यतीत किए हैं लाइव मार्केट में, अगर ये टूटता है जो कि लेवल है 20,200 का, 20,200 का लेवल अगर टूट जाता है तो ये वन साइडेड गिरेगा और फिर उस समय आप सेल कर सकते हैं। आराम से लेवल को जो है फोकस कीजिएगा। 20,185 के नीचे कंफर्मेशन आ जाती है। पहले टारगेट 142 तक के होंगे, दूसरे सेकंड होंगे 100 के, और उसके बाद सीधे जो है 20,000 के टारगेट नजर आएंगे। बट गिरावट जो है अच्छी खासी हो सकती है सिर्फ अगर 20,200 का लेवल होल्ड नहीं करता है तो। अगर ये होल्ड करेगा तो माइट बी पॉसिबल कि 20,360 एक बार जा सकता है और यहाँ जाएगा तो सेकंड सेशन में जो है प्रेशर बन सकता है। सो सेकंड सेशन में आप इसको सेल के लिए देख सकते हो। चूँकि यहाँ पे वेल आइडेंटिफाई एसएल है जो कि 20,395 का है या 410 के बैक में है, इसको हम आराम से यहाँ पे सेल अटेम्प्ट कर सकते हैं। पहली बार जाएगा तो ज़रूर हमें कुछ ना कुछ 50 से 100 पॉइंट के टारगेट जो होंगे वो दे के जाएगा, हम उसको वहाँ पे बुक कर सकते हैं। क्योंकि फाइनेंस निफ्टी की आज एक्सपायरी थी तो बहुत सारे डेटा भी जो है चेंज हुए होंगे, डेटा कुछ कम ही आएंगे मार्केट में। सो इनिशियली हो सकता है कि 5-10 मिनट वो टाइम ले ले अपनी डायरेक्शन को कंफर्म करने के लिए, बट जैसे ही डायरेक्शन कंफर्म होगा वो गिरावट जो है अच्छी खासी दे सकता है। सो फाइनेंस निफ्टी पे आप ध्यान देकर चलिएगा। अब हम लोग चलते हैं दोस्तों स्टॉक सिलेक्शन पे। कल के लिए जो स्टॉक है दोस्तों वो है स्कॉट। स्कॉट को हम लोग दोस्तों राइज पे सेल करेंगे, जिसका लेवल होगा 2369 से लेकर 73 के आसपास। एसएल मेंटेन करेंगे 2382 का।
ऑल राइट दोस्तों, तो हम लोग मूव करते हैं अपने उस लर्निंग पार्ट पे जिसकी चर्चा हमने की थी। यहाँ पे हमारे जो एक सुजीत जी हैं, उन्होंने एक जो है यहाँ पे डाउट जो है क्रिएट किया था। उनका क्वेश्चन मेन ये है, क्वेश्चन का थीम की चूंकि एफ आई आई प्रो आपको पता है कि वो अपने पोजीशंस को हैच करके चलते हैं, तो उनका क्वेश्चन ये था कि सर इसमें जो है हैच की पोजीशन नहीं दिख रही है। तो सबसे पहले बता दूं दोस्त कि कोई भी जो पोजीशंस होती है, हैच की हो या लॉन्ग्स की हो या शॉर्ट की हो, सारी सामने रहती हैं। लेकिन ये जो एक पार्ट है हैच, कि अगर किसी ने हैच किया है तो वो पोजीशन कहाँ दिखेगी, तो वो पोजीशन कोई एक कॉलम में नहीं दिखता है कि ये पोजीशन जो हैच की है। बेसिकली आपको पता है कि ऑप्शन में किस हिसाब से हैज होता है कि अगर आपने कॉल बाई किया है तो आप ओटीएम की कॉल को सेल कर देते हो, या आपने पुट बाई किया है तो ओटीएम की पुट को सेल कर देते हो, या आपने इंडेक्स फ्यूचर जो है बाई किया है तो कॉल को कुछ शॉर्ट कर देते हो, या इंडेक्स पुट को अगर आपने बाई किया है तो वहाँ पे जो है कुछ ओटीएम के जो है कॉल को जाके लॉन्ग कर लेते हो। इस हिसाब से हैज होता है। तो वो बेसिकली हमें सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन से कैलकुलेट करके देखना पड़ता है, इस चीज़ को समझना पड़ता है कि उनकी पोजीशंस क्या कह रही है, क्या वो कहना चाहते हैं, किधर जो पोजीशंस दिख रही है। कई दफ़े जो है ऑप्शन चैन पे क्लियरली विजुअल हो जाता है। जैसे कल अगर आपने देखा होगा तो ओटीएम का जो कंप्लीट जो पुट था वो कल जो है लॉन्ग दिख रहा था, तो वो दिख रहा था कि किसी ने हैज किया है। तो कई तरीके से हैज होता है ऑप्शन में, तीन चार तरीके हैं, इसमें से कोई भी हो सकता है, लेकिन वो किसी भी एंगल से किसी भी एक्सेल सीट में कहीं से भी वन लाइन में उसको रिकॉर्ड नहीं कर सकता कि हाँ ये हैज की पोजीशन है। तो this is part of learning, आपको इस पर मेहनत करना होगा, थोड़ा टाइम देना होगा, तब आपको धीरे धीरे चीज़ें समझ में आएंगी। तो टाइम दीजिए, धीरे धीरे चीज़ें जो है क्लियर होंगी। सो उम्मीद करूंगा दोस्तों कि इस सेशन से आपको कल के ट्रेडिंग सेशन में हेल्प होगा। पहली बार आया दोस्तों लाइव कॉल के लिए टेलीग्राम को जरूर जो है यहाँ पे फॉलो कीजिए, लिंक नीचे पिंग है, उसको ज्वाइन कीजिए। एंड फर्स्ट टाइम दोस्तों विजिट किया है तो जरूर सब्सक्राइब करके जाइए। होप आपको ये चैनल बहुत कुछ देने की कोशिश करेगा। Thank you so much for watching दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।